जय हिंद दोस्तों, welcome back to our channel. I hope so कि आप लोग फिट एंड फाइन होंगे। आपके अपने चैनल में आप सभी का वेलकम करते हैं। जी हाँ दोस्तों, यहाँ पे आप देख सकते हैं कि सीएम जो है हेमंत सोरेन जी का जो है यहाँ बहुत बड़ा एक स्टेटमेंट निकल के आ रहा है नौकरियों को लेकर। सीएम का नौकरी को लेकर एक बड़ा बयान निकल के आ रहा है। इनका कहना यह है कि चालीस हज़ार नियुक्ति प्रक्रिया बहुत जल्द शुरू होने वाली है। चालीस हज़ार नियुक्ति प्रक्रिया बहुत जल्द शुरू होगी और हमारी सरकार जब से सत्ते में आई है, सत्ता का बागडोर संभाली है, तब से नियुक्ति प्रक्रिया जारी है जारी है। और इनका दावा भी इन्होंने किया है कि इतने लोगों को हमने अभी तक जो है नियुक्ति दी है। तो इस पूरे वीडियो को अंत तक वॉच कीजिएगा, इसमें हम लोग समझेंगे, जानेंगे कि ये चालीस हज़ार नियुक्ति प्रक्रिया की जो बात कर रहे हैं ये किसमें से निकल के आएंगी और अभी तक इन्होंने जो दावा कर रहे हैं कि मैंने नियुक्ति प्रक्रिया जो है जब से मैं हमारी सरकार आई है तब से नियुक्ति पत्र नियुक्ति पत्र ही दे रही है। तो समझेंगे कि ये किनको नियुक्ति पत्र दिए हैं, अपने चाचा भतीजे के लड़के को दिए हैं और उसमें से जो है अपने रिलेटिव को दिए हैं। हमें तो नौकरियां नहीं मिली है, पिछले सात सालों से जो है हम लोग नौकरी का तलाश कर रहे हैं, वेट कर रहे हैं, प्रिपरेशन कर रहे हैं, हमें तो अभी तक किसी को नहीं मिली है। आपको मिली होगी दोस्तों तो कमेंट बॉक्स में ज़रूर कमेंट कीजिएगा, हमें तो नहीं मिली। तो इस वीडियो को अंत तक वॉच कीजिएगा, इसमें जानेंगे हम लोग कि हेमंत सोरेन जी, माननीय जो हमारे हेमंत सोरेन जी है, इनसे बड़ा सीएम तो हमारे झारखंड में आज तक हुआ नहीं है। तो इनका बयान ये जो निकल के आ रहा है तो इसको हम लोग आज समझते हैं कि ये किस बेसिस पर बोल रहे हैं। तो पूरे वीडियो का अंत तक वॉच कीजिएगा दोस्तों, और अगर चैनल पर फर्स्ट टाइम विजिट किए होंगे तो चैनल को ज़रूर सब्सक्राइब कर लीजिएगा और बेल आइकन प्रेस कर लीजिएगा और एक लाइक ज़रूर कीजिएगा दोस्तों। लाइक करने से क्या होता है कि हमें मोटिवेशन मिलती है, हमारे जो है इस तरह की आप लोगों के लिए वीडियो बनाते रहूँ उसके लिए हमें एक इनर जो है यहाँ पे एक मोटिवेशन मिलती है। तो ज़रूर एक लाइक ज़रूर कीजिएगा वीडियो को। चलिए समझते हैं। देखिए यहाँ पे ये स्टेटमेंट इनका निकल के आ रहा है कि चालीस हज़ार और युवाओं को नियुक्ति पत्र देंगे सीएम। चालीस हज़ार और युवाओं को नियुक्ति पत्र देंगे, मतलब और कितने लोगों को पहले दे चुके हैं और चालीस हज़ार और देने वाले हैं। अब समझते हैं कि चालीस हज़ार किन को और देने वाले हैं। हेमंत सोरेन ने कहा है कि चालीस हज़ार नियुक्ति और देंगे, जेपीएससी जेएसएससी के माध्यम से नियुक्ति निकल चुकी है, निकल चुकी है और दस पंद्रह हज़ार पहले की नियुक्ति कर चुके हैं। अब बताइए, यहाँ पे इनका दावा ये कर रहे हैं ये कि जो है दस से पंद्रह हज़ार पहले ही नियुक्ति कर चुके हैं, मतलब दस हज़ार से लेकर पंद्रह हज़ार जो है सरकारी बहाली निकाल के इन्होंने नियुक्ति करा चुके हैं ये।
तो समझ सकते हैं, आपको मिला होगा तो कमेंट बॉक्स में ज़रूर कीजिएगा कमेंट दोस्तों। ये ये किनको दिए हैं दस से पंद्रह हज़ार बहाली जो यहाँ पे नियुक्ति पत्र किनको दे दिए हैं? नेता मंत्री के बेटे को दिए हैं और रिलेटिव को दिए हैं? हमें तो नहीं मिली, हम लोग इतने सालों से प्रिपरेशन कर रहे हैं। तो एक जो होता है कि झूठ का भी एक जो होता है कि हाथ पैर होता है, यहाँ तो कुछ भी नहीं है, इतने बड़े झूठे हैं। आगे देखते हैं और समझते हैं कि क्या और बातें सामने आ रही है। पदाधिकारियों का भ्रष्टाचार, मंत्रियों का भ्रष्टाचार का भापू भोपू लेकर घूमने वाले हमारे विरोधियों, बीस साल बीस साल क्या किया इस राज्य में। अब इनका आरोप देखिए, आप ये ओपोजिशन पार्टी को अब जो है यहाँ पे जो है ब्लेम कर रहे हैं। सत्ता में आप हैं और आपकी सरकार, आपकी सरकार में ये सब धांधलियाँ सामने आई है, तो समझ सकते हैं कि आप दूसरे को कैसे बोल सकते हैं। आप यहाँ पे ये आरोप लगा रहे हैं, प्रत्यारोप लगा रहे हैं कि मंत्री और भ्रष्टाचार का भोपू बजाने वाले विरोधियों को 20 साल से क्या किया राज्य में। तो 20 साल से 20 साल अगर झारखंड राज्य का हुआ है तो उसमें शासन व्यवस्था में आप कितने बार आसीन हुए हैं और माननीय शिबू जो है शिबू सोरेन जी कितने बार आसीन हुए हैं, मतलब जेएमएम का पार्टी कितना बार यहाँ पे सत्ता में रही है, वो कभी गौर किए हैं आप? इतने सालों में आप लोगों ने क्या किया? फिर आगे समझते हैं, कभी पूछो इनसे, कभी ऐसा रोजगार मेला लगाकर बच्चों को रोजगार देने का काम किया है? अच्छा, ये रोजगार मेला लगाए थे, ये रोजगार मेला लगाए थे जिसमें रोजगार मेला में जो है इन्होंने युवाओं को यहाँ पे नौकरी देने की बात कही है। तो सबको पता है कि रोजगार मेला में किस तरह की रोजगार दी जाती है। आप जो है ग्रेजुएट हैं, आपने बीटेक कर रखा है, पॉलिट आपके पास डिप्लोमा है, या आप जो है पीजी कर रखे हैं, तो उसके उसको उसके उन सारे कैंडिडेट के लिए जो यहाँ पे सात हज़ार पाँच हज़ार की नौकरी की बात कर रहे हैं, देने की बात कर रहे हैं। उसमें से कुछ युवाओं को मिला होगा आठ से दस हज़ार की सैलरी वाली जॉब, तो उसको ले, उसको लेकर ये एकदम से जो है यहाँ पे चिल्ला चिल्ला के बोल रहे हैं कि हम इतने सारे बहालियाँ दे चुके हैं, यहाँ नौकरी इतना सारे युवाओं को दे चुके हैं। गजब बात है। कभी गरीबों का तन ढकने का काम किया, कभी बुजुर्ग बुजुर्गों का आंसू पोंछने का काम किया। अब पता नहीं किन गरीब का तन ढका है इन्होंने और बुजुर्गों को आंसू पोंछने का काम किया है। जब हम आंसू पोंछते हैं तो हम भ्रष्टाचारी हो जाते हैं। लीजिए, अब इनका ये रोना भी है कि जब हम आंसू पोंछते हैं तो हम भ्रष्टाचारी हो जाते हैं। नहीं जी, आप कैसे भ्रष्टाचारी हैं? ईडी तो ऐसे ही आपके पीछे लगी हुई है, फालतू का टाइम पास कर रही है ना ओपोजिशन आपके साथ।
शिव श्री सोरेन मंगलवार को मेदिनीनगर में नियुक्ति पत्र वितरण समारोह में बोल रहे थे। ये सारे स्टेटमेंट जो है आपका यहाँ से मंगलवार में मेदिनीनगर में नियुक्ति पत्र वितरण समारोह में ये चीज़ बयान इनका आ रहा था। साथ ही साथ खनिज से राज बदनाम, यहाँ पे ये बात बोल रहे हैं कि खनिज से जो है राज बदनाम है। आ, अच्छा, मतलब हमारे झारखंड में अगर खनिज है तो इसलिए हम लोग बदनाम हो जाएंगे। मतलब आपके पास अगर इस तरह की नेचुरल रिसोर्सेज रहेगी तो वो वो स्टेट बदनाम होती है, इस वजह से। गजब की मतलब स्टेटमेंट है। आप समझ सकते हैं किस लेवल की मूर्ख वाले बातें करते हैं ये। इससे इसका जो है फ़ायदा हमें लेना चाहिए, इसका हमें जो है यहाँ पे फ़ायदा उठाना चाहिए, ना कि इस तरह की स्टेटमेंट। अरे झारखंड में अगर इस तरह नेचुरल रिसोर्सेज है तो उससे झारखंड को डेवलपमेंट के लिए, झारखंड की बेहतरी के लिए उसका उपयोग किया जाना चाहिए, ना कि इसमें ये ये इस तरह की स्टेटमेंट सीएम को बयान नहीं देता, शोभा नहीं देता कि इस पे जो है राज्य बदनाम हो रहा है। सीएम ने कहा कि कोयला, लोहा, यूरेनियम, अभ्रक, बालू, मिट्टी के नाम से जाने गए जाने गए और बदनाम भी हो गए। <laughs> बदनाम होंगे, घोटाला पे घोटाला कीजिएगा तो बदनाम नहीं होइएगा। खाया पिया कुछ नहीं और गिलास तोड़ा बारह आना, वहाँ हाल हो गया है। हाँ हाँ, आपने तो खाया पिया कुछ नहीं है और गिलास तोड़ा बारह आना। हाँ, ये बात आप पे ही ज़्यादा लागू होती है, क्योंकि एकदम प्योरिटी के साथ सारे वर्क कर रहे हैं आप, है ना। और कोई मुकदमा और किसी तरह का कोई आपके आरोप नहीं लगा रहा। आपसे ईमानदार सीएम तो झारखंड में हुआ ही नहीं है। खनिज होते हुए हमारा प्रजा भिखारी कैसे हो गया, ये आपको सोचना चाहिए, क्योंकि आपको यहाँ पे जो है इस स्टेट का जो है एक तरह से मालिकाना हक दिया गया है, आपको एक तरह से मुखिया बनाया गया है। आपको ये सब समझना चाहिए कि इस सब चीज़ों को कैसे यूटिलाइजेशन किया जाए और गरीब लोगों की बेहतरी, अपने जो हम आदिवासी लोग हैं, अपने अपने स्टेट वासी के लिए, अपने राज्यवासी के लिए कैसे बेहतरी का काम करें, इसके लिए आपको ये चीज़ बनाया गया था। अपना समझ के लोगों ने आपको इस पद में आसीन किया था कि अपना आदमी अपनी भावनाओं को समझ सकता है, लेकिन आपका तो अलग ही रोना रहता है। अब किसान कृषि और खेल हुनर के माध्यम से राज्य को आगे ले चलेंगे, ये बात इन्होंने कहा। और फिर इन इन पे आप समझ सकते हैं इनका रोना यही नहीं ख़त्म हुआ है, ये आगे ये भी बोल रहे हैं कि राज्य के साथ सौतेला व्यवहार ना करे केंद्र। अब राज्य के साथ सौतेला व्यवहार केंद्र कर रहा है, मतलब आपका जो है सेंट्रल गवर्नमेंट इन पे सौतेला व्यवहार कर रहा है। समझ सकते हैं किस तरह की चीज़ें स्टेटमेंट देते हैं ये। अपनी चीज़ों को अगर अगर सीएम यहीं जो है हमेशा जो है अपनी गलतियों को कभी इन्होंने नहीं स्वीकारा है, ये हमेशा जो है ओपोजिशन पार्टी पे ब्लेम गेम खेलते रहा है और ख़ुद को बचना बचाना चाहा है। लेकिन कोई बात नहीं सोरेन जी, हमारे जो राजवासी हैं, हमारे जो पढ़े लिखे युवा हैं, इस चीज़ को समझ रहे हैं कि किस तरह की राजनीति आप लोग कर रहे हैं, तो इसका जवाब आपको ज़रूर मिलेगी। पूरी तरह से जो है पढ़े लिखे युवा यहाँ पे पूरी तरह से यहाँ पे जो है कि, किसी भी प्रकार से वो संतुष्ट है नहीं आपके ना काम से ना आपके नियुक्ति पत्र देने की स्टाइल से। और जैसे जैसे अब वैकेंसियों में जो धांधली की बातें सामने आ रही है, इससे तो पूरे स्पष्ट हो जा रहा है कि किस तरह से इस स्टेट को जो है करप्ट किया जा रहा है और किस तरह से जो है यहाँ पे जो है नौकरियों को बेचा जा रहा है। तो ये था दोस्तों हमारे माननीय सीएम जी का स्टेटमेंट जो आपके समक्ष रखा। आशा करता हूँ वीडियो इन्फॉर्मेटिव लगी होगी। तो चैनल पर फर्स्ट टाइम विजिट किए होंगे तो चैनल को ज़रूर सब्सक्राइब कर लीजिएगा दोस्तों, और एक लाइक ज़रूर कीजिएगा दोस्तों। मिलते हैं नेक्स्ट अपडेट के साथ, तब तक के लिए जय हिंद।